तो देखिए लास्ट में थोड़ा सा आवाज़ कट हो गया था, हम बता देते हैं कुछ नहीं किए थे, जिनको समझ में नहीं आया होगा, ऐसे तो सबको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे क्या किए थे, सिंपली जो जोड़ घटाव था वो कर लिए थे कैलकुलेशन। उसके बाद यहाँ से हम माइनस कॉमन लिए तो ये प्लस हो गया। उसके बाद यहाँ पे तेईस से सब में डिवाइड दे दिया, इसमें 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 बताए थे गुना करेंगे तो सब में डिवाइड देंगे तो सब में। उसके बाद यहाँ पे कंपेयर किए थे तो एक्स बराबर one, equality of two matrices बताए थे, वाई बराबर टू, जेड बराबर थ्री, वैल्यू आ गया था। ये मैट्रिक्स के मेथड से निकाल लिए थे एक्स वाई जेड का वैल्यू। तो चलिए अब देर न करते हुए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन में कह रहा है find the values of X and Y, मतलब कि एक्स और वाई का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए कैसे बनाएंगे। तो पहले सॉल्व लिखेंगे। सॉल्व में सबसे पहले गिव है, क्या दिया गया है, एक्स प्लस वाई बराबर seven zero two five and X minus Y बराबर दिया गया है थ्री जीरो जीरो थ्री। तो चलिए ना हम इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व कैसे करेंगे, मानेंगे कि इसको इक्वेशन फर्स्ट, इसको इक्वेशन फर्स्ट, इसको मानेंगे इक्वेशन सेकंड, फर्स्ट और सेकंड या इक्वेशन वन इक्वेशन टू। अब चलेंगे from equation first plus second, दोनों को जोड़ दो। तो जोड़ेगा तो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई, यहाँ पे एक्स माइनस वाई जनरली जैसे जोड़ करता है, तो एक्स प्लस वाई बराबर कितना है सेवन जीरो टू फाइव बराबर थ्री जीरो जीरो थ्री। दोनों को जोड़ो तो दोनों को जोड़ दो तो जोड़ में साइन चेंज नहीं होता, तो देखो Y minus Y plus cancel, X plus X two X. जोड़ जैसे करता वैसे, तो इसको इसके साथ जोड़ेगा तो सात तीन दस, जीरो प्लस जीरो जीरो, फिर दो प्लस जीरो दो, पाँच और तीन आठ आ जाएगा। क्या आ जाएगा आठ। आगे देखो, उसके बाद हम करेंगे सॉल्व इसको कैसे, एक्स बराबर इतना, तो एक्स पर आ जाएगा वन बाई टू, दो गुना में इधर भागा मैं दस दो जीरो आठ। तो देखो दो से भाग है, यानी कि दो से सब एलिमेंट में भाग देंगे तो भाग दो, तो यहाँ हो जाएगा पाँच, या आधा कर दो, दो का आधा एक, जीरो को दो से भाग देंगे तो जीरो, आठ का आधा चार। ये आ गया एक्स, एक्स का वैल्यू आ गया। अब हमको बाई निकालना है, तो किसी भी इक्वेशन में एक्स का वैल्यू पुट करो बाई आ जाएगा। तो चलो ना इक्वेशन फर्स्ट में ही, या इक्वेशन हाँ फर्स्ट में ही, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन फर्स्ट में क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू पुट कर दो, तो एक्स बराबर आ गया five zero one four plus y is equal to था सेवन जीरो टू फाइव। तो वाई बराबर आ जाएगा, ये इधर प्लस में है तो उधर जाएगा माइनस में, seven zero two five minus five zero one four, subtract कर दो तो आ जाएगा seven minus five two, zero minus zero zero, two minus one one, five minus four one. इसीलिए अब लास्ट में लिख देंगे, इसीलिए एक्स बराबर five zero one four and Y बराबर two zero one one. Answer. कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ये बहुत इजी क्वेश्चन था, ठीक है। टेंथ में सॉल्व करते थे इक्वेशन, वैसे ही सॉल्व किए हैं, बस Matrix था तो Matrix लिखते गए हैं और एक्स वाई का वैल्यू पुट किए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में कह रहा है ए बराबर इतना, then find the value of इतना, इसका वैल्यू निकालना, ए बराबर आपको दे दिया गया है, तो चलिए लिखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में गिवन ए बराबर one two three four, find out क्या करना है, now A square plus three A plus two I, यही हमको निकालना है। ए स्क्वायर का मतलब A into A, one two three four को इसी से मल्टीप्लाई करेंगे, plus three into A three one two three four plus two I, I का मतलब वन जीरो जीरो वन, बताए थे यूनिट Matrix होता है। चलो ना पहला रो उठाएंगे इसके बारी बारी के कॉलम से, तो one into one one, two into three six, इसको सेकंड कॉलम से one into two two plus two into four eight. अब इसको करेंगे तो three into one three plus four into three twelve, three into two six plus four into four sixteen plus three से सब में मल्टीप्लाई कर दो, तीन छः नौ बारह, टू से सब में मल्टीप्लाई कर दो टू जीरो जीरो टू। देखो ना यहाँ पे क्या हो जाएगा seven ten fifteen twenty two plus दोनों को ऐड करो तो तीन दो पाँच हो जाएगा, छः plus zero zero nine plus zero nine, बारह प्लस दो चौदह। अब देखो आ जाएगा क्या, दोनों को जोड़ दो तो सात पाँच बारह, दस छः सोलह, पंद्रह नौ चौबीस, उसके बाद आ जाएगा बाईस चौदह छत्तीस। कोई दिक्कत? यही आ गया आपका आंसर। दिक्कत नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं किया, ए का वैल्यू दिया होता, पूछ रहा था इतना बराबर क्या होगा, तो इतना बराबर हम निकाल लिए, गुना इसमें सिर्फ आना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, इलेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है ए बराबर इतना, बी बराबर इतना, ए प्लस बी निकालिए और ए माइनस बी। तो सबसे पहले हम लिखेंगे ए और बी कितना हमको दिया गया है, गिवन ए बराबर two five three one and B बराबर बी बराबर दिया गया हमें one five six two. Now A plus B is equal to, ये सब दो नंबर क्वेश्चन में पूछता है, तो ए प्लस बी क्या करेंगे, तो two five three one plus one five six two, A plus B कर देंगे। तो चलिए ना करिए, देखिए two plus one three, five plus five ten, three plus six nine, one plus two three हो गया। Now and A minus B बराबर ए क्या है two five three one minus one five six two, निकालो तो two minus one one, five minus five zero, three minus six minus three, one minus two minus one, कोई दिक्कत? तो ए माइनस बी और ए प्लस बी हमारा आ गया। तो या तो तुम लास्ट में लिख दो ए बराबर इतना बी बराबर इतना, या फिर ऐसे ही रहने दो, दोनों आंसर है, ठीक है। तो चलिए ना एक लाइन लिख ही देते हैं, इसीलिए ऐसे अच्छा रहता है लिख देने से, डायरेक्ट आंसर मिला लेते हैं। Three ten nine three and A minus B बराबर वन जीरो माइनस थ्री। जो एग्जाम में कॉपी चेक करते हैं देख लेते हैं A minus B A plus B का आंसर आवल है, उनको आसानी होता है कॉपी चेक करने में, नीचे लिखा रहता था। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए दिया गया एफ एक्स बराबर इतना, then prove that f of x plus y बराबर f x into f y. ये हमको प्रूव करना है, तो चलिए प्रूव करते हैं। सबसे पहले गिवन जो है वो लिखेंगे। बारह नंबर क्वेश्चन गिवन क्या है, एफ एक्स बराबर cos x minus of sine x zero, sine x cos x zero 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 one, ये आपको दे दिया गया है, ठीक है, ये आपको दे दिया गया है। प्रूफ क्या करना है, f of x plus y बराबर f x into f y. तो चलिए ना f x into f y, तो सबसे पहले एफ एक्स हमको है तो एफ वाई निकाल लेते हैं, चूंकि गिवन है एफ एक्स बराबर, तो इसीलिए एफ वाई क्या हो जाएगा, तो देखो बताते हैं। एफ वाई जैसे यहाँ पे एक्स के जगह वाई, तो यहाँ पे जितना भी एक्स है वहाँ वहाँ वाई, तो कॉस एक्स है तो cos y, minus sine x है तो माइनस साइन वाई, जीरो है तो जीरो, यहाँ साइन एक्स है तो साइन वाई, कॉस एक्स है तो cos y, zero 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 one. उसके बाद देखो अब क्या करेंगे, हम निकालेंगे f x plus y, f x plus y. Now F x plus y बराबर, एफ एक्स प्लस वाई बराबर। चलो ना एफ एक्स प्लस वाई निकालते हैं। तो देखो एफ एक्स था तो एक्स, वाई था तो वाई, अब एक्स के जगह एक्स प्लस वाई है, क्या है? एक्स प्लस वाई। तो जहां जहां एक्स प्लस वाई वहां वहां एक्स प्लस वाई। देखो क्वेश्चन में था एक्स तो था एक्स, हम निकाले वाई तो वाई, कुछ नहीं किया। अब एक्स के जगह ना एक्स प्लस वाई लिखेंगे, क्या लिखेंगे? एक्स प्लस वाई। तो चलिए लिखते हैं कॉस एक्स के जगह x plus y minus sine x के जगह एक्स प्लस वाई, यहाँ तो जीरो है तो जीरो, साइन एक्स के जगह x plus y, cos x के जगह x plus y, zero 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 one. कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहाँ पे, आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट। इसको क्या मान लेते हैं? इक्वेशन फर्स्ट। क्या मानते हैं? इक्वेशन फर्स्ट। अब देखो आगे, and F x into F y, F x plus y इतना आ गया। अब हम निकालते हैं और F x into F y. तो देखो ना एफ एक्स, एफ एक्स क्या है? Cos x minus sine x zero sine x cos x zero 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 one. F y कितना था? पुट करो, cos y minus sine y zero sine y cos y zero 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 one. देखो ना ये matrix का गुना है यहाँ पे, यहाँ पे क्या है? Matrix का गुना, दिख नहीं रहा था सॉरी। Matrix का यहाँ पे क्या है? गुना। तो चलो ना Matrix में जैसे गुना करते हैं वैसे ही करना। पहला रो को उठाते हैं, बारी बारी के कॉलम से गुना करते थे। क्या करते थे? पहला रो को उठाते थे, बारी बारी के कॉलम से गुना करते थे। तो चलो गुना करते हैं। कॉस एक्स को गुना करो कॉस वाई से, तो cos x into cos y, cos x into cos y minus sine x into sine y. तो माइनस है तो माइनस, होता तो प्लस है लेकिन माइनस का साइन आ गया, तो minus sine x into sine y, zero into zero plus zero, कोई दिक्कत? अब इसको सेकंड कॉलम से, इसको फर्स्ट कॉलम से कर लिए, अब इसको क्या करेंगे सेकंड कॉलम से। तो चलो cos x into minus sine y, cos x into minus sine y. हमको लगता है हम नीचे थोड़ा लिखते हैं पूरा फाइल से, F x into F y.
बड़ा बड़ा अच्छे से साफ साफ से देखो ना, यहाँ पे हो गया पहला रो को पहला कॉलम से, तो आ जाएगा cos x into cos y minus sine x into sine y plus zero को लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से, तो देखो cos x into minus sine y, cos x into minus sine y. उसके बाद देखो इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो minus sine x into cos y, minus sine x to cos y. फिर देखो इसको जीरो इंटू जीरो करेगा तो जीरो आएगा, तो लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इसको देखो थर्ड कॉलम से, तो कॉस एक्स इंटू जीरो तो zero plus minus sine x into zero zero plus zero into one zero. ठीक है, थर्ड कॉलम से भी गुना कर लिए। अब इसको करेंगे गुना बारी बारी के कॉलम से, देखो sine x into cos y, sine x into cos y, cos x into sine y plus cos x into sine y, zero into zero zero, लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता, प्लस जीरो लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इसको सेकंड कॉलम से sine x into minus sine y तो हो जाएगा minus sine x into sine y. फिर इसको इससे तो cos x into cos y plus cos x into cos y, zero into zero तो जीरो हो जाएगा। अब लिखो या ना लिखो। अब इसको थर्ड कॉलम से गुना करो तो देखो sine x into zero zero, cos x into zero zero, zero into one zero, यानी कि तीनों zero, zero plus zero plus zero is equal to zero हो गया। अब थर्ड रो को बारी बारी के कॉलम से गुना करो तो देखो पहले इसको फर्स्ट कॉलम से गुना करता है zero into something zero plus zero into ये zero, one into zero zero, यानी कि पूरा वैल्यू यहाँ पे जीरो। अब इसको सेकंड कॉलम से तो जीरो इंटू साइन वाई तो zero, zero into cos y zero, one into zero zero, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा जीरो। अब इसको थर्ड कॉलम से तो zero into zero zero, zero into zero zero, one into one one, यानी कि यहाँ पे कितना आ जाएगा वन। अब देखो यहाँ पे एक फॉर्मूला आ रहा है, यहाँ पे फॉर्मूला यूज हो रहा है। देखो cos x into cos y minus sine x into sine y, ये आप फॉर्मूला पढ़े होंगे, cos A into cos B minus sine A into sine B बराबर होता है कॉस ए प्लस बी। क्या होता है? कॉस ए प्लस बी। ये फॉर्मूला आप पढ़े होंगे, टेंथ में भी, इलेवेंथ में भी, ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे।
अब देखिए यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे, यहाँ पे ना आप चाहें तो माइनस कॉमन ले ले, चाहे तो क्या माइनस कॉमन ही लेना है। माइनस अगर कॉमन लेंगे तो देखो क्या हो जाएगा, दोनों जगह प्लस हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा cos x into sine y minus sorry plus sine x into cos y. तो इसको ऐसे लिख सकते हैं sine x into cos y plus cos x into sine y. कोई दिक्कत? यहाँ तो जीरो है थर्ड एलिमेंट। ये देखो sine x cos y plus cos x sine y, ये होता है साइन एक्स प्लस वाई। किसका फॉर्मूला होता है? साइन एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला होता है। ये होता है minus sine x into sine y cos x into cos y minus sine x into sine y. ये देखो सेम है, ये सेम है, देखो ना cos x into cos y, अब इसको ऐसे लिख दो cos x into cos y minus sine x into sine y, यहाँ पे जीरो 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 वन। देखो यहाँ पे आगे करते हैं, यहीं पे करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या आ गया, f x into f y, f x into f y बराबर क्या आ गया, यहाँ पे आया cos x plus y, cos x plus y. यहाँ देखो माइनस फॉर्मूला देखो यहाँ पे कौन सा लग रहा, माइनस, ये फॉर्मूला तुम पढ़ा होगा, sine A into cos B plus cos A into sine B बराबर होता है साइन ए प्लस बी। क्या होता है? साइन ए प्लस बी, तो साइन हो जाएगा एक्स प्लस वाई, यहाँ पे जीरो। उसके बाद यहाँ देखो sine x plus y, sine x plus y, यहाँ देखो फॉर्मूला है cos x into cos y minus sine x into sine y, क्या होता है? Cos A plus B, A B अगर रहेगा तो, तो cos x plus y, cos x plus y, ये फॉर्मूला है। यहाँ जीरो है तो जीरो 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 वन। तो देखो ना, अगर तुम मानता इसको समी, ये तो समीकरण एक था, ये हो गया समीकरण दो। From equation first and second, from equation first and second, देखो ना ये जो है आर एच एस है, आर एच एस इसको बोलते हैं, एल एच एस इसको बोलते हैं। राइट हैंड साइड जो है दोनों का बराबर है, देखो ये भी बराबर है, ये भी बराबर है। तो जब आर एच एस बराबर तो एल एच एस बराबर, जब आर एच एस बराबर तो एल एच एस अपने आप बराबर, तो हो जाएगा क्या है, इसीलिए f of x plus y is equal to f x into f y, ठीक है, प्रूफ, प्रूफ हो गया, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में, कुछ नहीं, बस फॉर्मूला यूज हुआ है, सिंपल मैट्रिक्स का गुना किया है, एक्स के जगह एक्स, वाई की जगह वाई, और इसके जगह अगर एक्स प्लस वाई भरेंगे तो जहाँ जहाँ एक्स प्लस वाई, जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ वहाँ एक्स प्लस वाई, फिर गुना किए, समीकरण एक माने, फिर समीकरण दो आया, दोनों का आर एच एस बराबर था तो एल एच एस अपने आप बराबर, ठीक है।